अच्छा लग रहा ये जहासी की जंता की जीत है कहते हैं कभी कभी उट पर चड़े आदमी को भी कुटा काट लेता है और मुसीबत कब कहां कैसे आजाए कोई नहीं जान पाता अब ये वीडियो आप खुद देख लीजे बिचारे जहासी सीट पर भाचपा प्रत्याशी बिहारी लाल आरे रिकॉर्ड मतों से जीत कर अपने समर्थकों के साथ मदगरदा इस्थल के बाहर निकल रहे थी गर्म जोशी मेयर साहब के चहरे पर अलग ही देखने को मिल रही थी अब नए-नए मेयर बने तो सामने मीडिया के माइक का ढखेर लग गया जिसके बाद नेता जी ने अपना अपनी पार्टी का अपने पार्टी के नेताओं का यश्गान करना शुरू कर दिया इतना सब तो ठीक चल रहा था लेकिन मीडिया के एक सबाल पर मेयर सहाब के बगल में खड़े भाजपा के ही नेता बिदक गए और ना आओ देखा ना ताओ देखा मेयर के सामने ही पत्रकारों से जाब ड़े ऐसे मोके पर भाजपा के जीते हुए मेयर की हालत ये हो गई कि कहा तो मिठाई बांटने निकले थे लेकिन मिठाई के पहले ही बंडारा लुट गया अब जीतने वाले निता जी खुद को समभाले या पत्रकारों को समभाले या फिर अपने निताओं को शांत कराएं अच्छा लग रहा है ये जहासी की जनता की जीत है ये के कारकरता की जीत है ये के पडाद करी जीत है तक उनका सकस्स नहीं हो पाया ना रहा है बता दे की जहासी की मेर की सीट अनों सुचित जाती वर्क लिए आरे च्छती जहां पर भाजपा ने बिहारी लाल आर को मैदान में उतारा था लेकिन जैसे ही बिहारी लाल आर का टिकेट फाइनल हुआ भाजपा के अंदर से ही बिहारी लाल के बाहरी होने की अवाज बुलंद होने लगी इस्थानी नेताओं ने बिहारी लाल आर को बाहरी बता दिया लेकिन जैसे ही बिहारी लाल आर ने 83,000 वोटों के मार्जन से 86 मेयरपत की सीट जीती उसके बाद उनसे बिहारी बाहरी मुद्दे पर सवाल पत्रकार ने पूछ लिया किलाल जीत के बाद अब सभी नेता मेयर सहाब के पीछे पीछे नजर आ रहे हैं वैसे मेयर के पत की जिले में ताकर भी बहुत मानी जाती है ऐसे बाद ये देखना होगा कि ट्रपल एंजन की नई स्थानिय सरकार लोगों के बीच क्या कुछ करती है जहांसी से MS चिर्वासतप की रिपोर्ट यूपी तक